नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। वाराणसी में हाईकोर्ट का रोक पर तत्काल सुनवाई से इनकार। ज्ञानवापी के तहखाने से बैरियर हटे, 30 साल बाद श्रृंगार आरती। गुना के बमोरी की घटना, गुना में शिवलिंग उखाड़ने पर बवाल, 6 घंटे तक जाम। बंद होगी देश की सभी 199 जिला कृषि मौसम इकाइयां। भुवनेश्वर में जगन्नाथ मंदिर की सुरक्षा के लिए विशेष बटालियन गठित। लखनऊ में भाजपा सांसद पर गुरुद्वारे पर कब्जा मामले में केस। मणिपुर में 28 मई को लापता युवक का शव अब मिला। बेल्जियम में किसानों का प्रदर्शन, जर्मनी में एयरपोर्ट पर हड़ताल। मराठा समुदाय को कुनबी प्रमाण पत्र देने के खिलाफ बॉम्बे हाई कोर्ट में याचिका। यूक्रेन में सेना प्रमुख वालेरी को इसी सप्ताह बर्खास्त कर सकते हैं राष्ट्रपति जेलेंस्की। इमरान खान के निर्दलियों का पाला बदल कराएगी पाक सेना। अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के बाद 11 दिनों में 25 लाख श्रद्धालुओं ने राम मंदिर के दर्शन किए। नॉर्वे 30 साल के सबसे बड़े तूफान की चपेट में, देश में 180 किलोमीटर की रफ्तार से हवा चली। दक्षिण कोरिया में म्यांमार में तख्तापलट के 3 साल पूरे होने के मौके पर सोल में मौन प्रदर्शन। झारखंड में देर रात साफ हुई सरकार की तस्वीर, चंपई आज लेंगे शपथ, हेमंत जेल भेजे गए। विश्व वेटलैंड दिवस, सिरपुर में आज कार्यक्रम। रामसर साइट्स उत्सव मनाने देश विदेश के 200 प्रतिनिधि जुटेंगे। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama TV के साथ। धन्यवाद।